do bailon ki katha, यह मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई अद्भुत रचना है। इसमें झूरी एक किसान है जिसके पास हीरा और मोती नाम के दो बैल थे। दोनों ही काफ़ी ऊंचे डील डोल वाले और सुंदर कदकाठी वाले पछाही जाति के बैल थे। पछाही बैलों की एक जाति होती है, उस जाति के दोनों बैल थे। दोनों साथ ही झुरी के घर पर रहते थे, इसलिए दोनों में अच्छा भाईचारा था और दोनों आंखों के इशारे से बात समझ लिया करते थे। कभी-कभी आपस में सींग से मिला मिल भी लेते थे, सींग को मिला लेते थे, लेकिन झगड़ा करने के लिए नहीं, बल्कि मजाक में वो ऐसा करते थे। एक बार ऐसा हुआ कि झुरी ने दोनों बैलों को उनके साले गया के पास भेज दिया। किसी काम के लिए अपनी ससुराल उन्हें भेज दिया और हीरा मोती को लगा कि उन्हें बेच दिया गया है, इसलिए वे घर से बाहर जाना नहीं चाहते थे, मगर उन्हें ज़बरदस्ती गया के घर भेज दिया गया। जब दिन भर थक हार कर गया के घर पहुँचे तो उनका मन बहुत दुखी हो रहा था और वो सोच रहे थे कि जिस मालिक और घर को उन्होंने अपना समझा, आज उसने ही उन्हें बेच दिया। यहाँ सब कुछ उनके लिए नया था। अब दोनों ने अपनी मूक भाषा में, मूक भाषा यानी बिना बोले जाने वाली भाषा में उन्होंने बात करी और जब सब सो गए तो उन्होंने रस्सियाँ तुड़ाई और अपने घर की तरफ चल दिए। सुबह जब झुरी उठकर बाहर आया तो देखा कि दोनों बैल दरवाजे पर खड़े हैं और यह देखकर वह काफ़ी खुश हो जाता है। उसने देखा कि दोनों बैल घुटनों तक कीचड़ में सने हुए थे, आधी रस्सी उनके गले में लटक रही थी। दोनों की आंखों में उसके लिए गुस्सा और स्नेह दोनों था और झुरी दौड़कर दोनों को गले से लगा लेता है। लेकिन झुरी की पत्नी ये देखकर नाराज हो जाती है और दोनों को नमक हराम कह करके गालियाँ देने लगती है। उसे गुस्सा आ जाता है। बैलों के आगे सूखा चारा डाल दिया गया। झूरी के नौकर अपने चा उसके चारे में कुछ खली मिलाने को कहा, लेकिन नौकर ने मालकिन के डर से उसमें खली नहीं मिलाई। दूसरे दिन दोबारा हीरा मोती को लेने के लिए गया आ जाता है और अब की बार वह दोनों को गाड़ी में लेकर के जाता है ताकि वो रास्ते में उन्हें परेशान ना कर सकें। रास्ते में एक दो बार मोती ने गाड़ी को खाई में गिराना चाहा, लेकिन हीरा ने उसे ऐसा करने से मना कर दिया। हीरा काफ़ी समझदार था, जानता था कि अगर गाड़ी खाई में गिर गई तो उनको भी चोट लग सकती है। जैसे ही वो गया के घर पहुंचते हैं, उन्हें मोटी मोटी रस्सियों से बांध दिया जाता है और खाने के लिए सूखा चारा दिया जाता है। दोनों ने इसे अपना अपना अपमान समझा और चारे को नहीं खाया।
अगले दिन गया उनको खेत जोतने के लिए लेकर के जाता है। हीरा मोती हल खींचने से मना कर देते हैं। दोनों को काफ़ी मारा पीटा जाता है, लेकिन वो टस से मस नहीं यहाँ पर हो रहे हैं। शाम को फिर से उन्हें मोटी रस्सियों से बांध दिया जाता है और सूखा भूसा डाल दिया गया, लेकिन फिर भी दोनों ने कुछ नहीं खाया। जब रात को घर के सब लोग खाना खा रहे थे, तभी भैरव की नन्ही लड़की दो रोटियां लेकर के आई और उन्हें खिला गई, जिसे खाकर वो काफ़ी खुश हुए। लड़की की सौतेली माँ उसे काफ़ी परेशान किया करती थी। लड़की रोज़ आती और उन्हें दो रोटियां खिला करके चली जाती। इससे उन दोनों को उस लड़की से काफ़ी स्नेह हो गया था। हीरा मोती दिन भर काम करते, रात को सूखा भूसा उनके सामने फेंक दिया जाता। इस तरह काफ़ी दिन निकल गए। एक रात दोनों ने रस्सियां तोड़कर भागने की तैयारी कर ली। रस्सियों को तोड़ने के लिए उन्होंने वे उसे चबाने लगे, मगर रस्सी काफ़ी मोटी थी इसलिए आसानी से नहीं टूटी। तभी लड़की आई और उसने दोनों रस्सियां खोल दी, किंतु हीरा मोती लड़की के स्नेह के कारण नहीं भाग सके। लड़की ने अचानक शोर मचाना शुरू कर दिया। लड़की की आवाज़ सुनकर हीरा मोती भाग खड़े हुए। गांव वालों ने कुछ दूर तक तो उनका पीछा किया, लेकिन अपनी पूरी ताकत से वो भागते गए और इसी चक्कर में अपना रास्ता भटक गए। काफ़ी दूर जब वो चले गए और दोनों अपनी आज़ादी का जश्न मनाने लगे तो अचानक एक सांड उनके सामने आ जाता है। दोनों में भिड़ंत हो जाती है। खैर, दोनों ने मिलकर एक आक्रमण किया और उस पर विजय प्राप्त वो कर लेते हैं। यह लड़ाई काफ़ी देर तक चलती रहती है। सांड भी दोनों बैलों से हार जाता है और बेदम होकर गिर पड़ता है। हीरा मोती को उस पर दया आ गई और उसे अधमरा छोड़ करके वह आगे बढ़ जाते हैं। तभी उन्हें एक मटर का खेत दिखाई देता है, जहाँ पर वह मटर खाने लगते हैं। लेकिन तभी एक आदमी आता है और उन्हें भगाने की कोशिश करता है और उनका पकड़ करके कांजी हाउस में बंद कर दिया जाता है। कांजी हाउस पहुंचकर दोनों ने देखा कि वहां पहले से ही कई जानवर, घोड़ा, भैंस, बकरियां आदि भरे हुए थे। काफ़ी तो कमज़ोर थे और मुर्दा हालात में थे। वहाँ उन्हें दिन भर कुछ भी खाने को नहीं मिलता। रात होने पर हीरा ने मोती से कहा कि चलो भाग चलते हैं। उसके बाद हीरा ने सींगों से दीवार पर मारना शुरू कर दिया और काफ़ी मेहनत की उन्होंने। काफ़ी सारी मेहनत के बाद आधी दीवार उनसे गिर चुकी थी और जैसे ही वो आधी दीवार गिरी, वहाँ से घोड़े, भैंस, बकरियाँ भागने लगे, लेकिन गधे जो थे वो यूं के यूं खड़े रहे। लेकिन मोती ने उन्हें सींग मार मार करके वहाँ से भगाने की कोशिश की, लेकिन हीरा खुद नहीं भाग सका क्योंकि मोती मोटी रस्सी से बंधा था जिसको तोड़ना काफ़ी मुश्किल था, इसलिए वह मोती के पास आकर के बैठ जाता है। अगले दिन चौकीदार ने यह सब देखा और तो उसे हीरा और मोती पर काफ़ी गुस्सा आया और उसने दोनों की खूब पिटाई की और फिर से उन्हें एक मोटी रस्सी से बांध दिया। इस तरह से कांजी हाउस में उन्हें बंद हुए एक सप्ताह हो गया था और खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं मिलता था। इसी वजह से दोनों सूख करके बिल्कुल कांटे की तरह हो गए थे, यानी बिल्कुल दुबले पतले से हो गए थे। एक दिन नीलामी हुई और एक कसाई ने उन्हें खरीद लिया। नीलाम होकर दोनों दड़ियल कसाई के पास चले जाते हैं। तभी हीरा मोती को कहने लगा कि ये रास्ता उनका जाना पहचाना लग रहा है। उनके कमज़ोर शरीर में फिर से जान आ गई और उन्होंने भागना शुरू कर दिया। भागते भागते वो झुरी के घर पहुंच जाते हैं और थान पर अपनी जगह जा कर के खड़े हो जाते हैं। झुरी उन्हें देखता है और देखते ही दौड़ा दौड़ा आता है और उनको गले से लगा लेता है। बैल भी झुरी को देखकर काफ़ी खुश थे। तभी दड़ियल कसाई वहां आ पहुंचता है और कहता है कि ये बैल तो उसके हैं, लेकिन झुरी कहता है कि ये बैल मेरे हैं। इस पर कसाई कहने लगा कि मैंने इनको नीलामी में ख़रीदा है, इसलिए ये मेरे हैं। और बैलों को ज़बरदस्ती ले जाने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है, मोती ने उसे सींग से मारना शुरू कर दिया और भगा भगा कर गांव से बाहर उसे कर दिया। उसके बाद झुरी ने जो उनकी खाने की नाद थी, खाना खाने वाली खली, उसमें खली, भूसा, चोकर, दाने आदि सब भर दिए। इससे हीरा मोती उन्हें बड़े चाव से खाने लगे और मालिक ने आकर के दोनों के माथे चूम लिए। साथ ही मालकिन ने भी उन्हें काफ़ी सारा स्नेह जो है वह दिया। यह कहानी इस प्रकार से हमारे जो जानवर हैं देश के, उनके बीच में स्नेह की कहानी है, उनके प्रेम प्यार की कहानी है। और प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई अद्भुत यह रचना आज हमने देखा कि किस प्रकार से दोनों बैलों का स्नेह जो है उन्हें वापस उनके मालिक के पास ले आता है उनकी बुद्धिमानी से। Thank you for watching.